बिसमिल्लाहरु रोहमाने वहीं अस्सालामुलेकूं क्लास्वेस्टियर तोडे वी स्टेडि अबाउट दा ग्राफ ऑफ जर्नल कौड्रिटिक फंक्शन में किस तरह से हम ग्राफ को फाइंड डॉक बना सकते हैं तो कौड्रिटिक फंक्शन में जिसकी वेरियेबल की पावर क्या होती है x-square है तो x-square की फाउम में तो अब हम कैसे फाइंड डॉक करेंगे कौड्रिटिक फंक्शन है तो सबसे पहले सेपरेट करेंगे c को c को हमने सेपरेट कर दिया दावर एक्वेशन आपके पास क्या बंजी एक्सक्या है प्लस a b by a x प्लस c अब इसमें आप क् यह स्केर फार्मॉला बनना चाहरें तो इसके अंदेरे आप यह तोर से प्रेक कर दो के किसको सबसक तो सबसर को डॉक्त को जैन आपके पास क्या जाएगा अब ये square वला formula बनेगे अब ये a plus b whole square कैसे बनाएं अब इसमें a तो हमारे पस first video आगी ठीक है b हमारे पस क्यों होगी x b हमारे पस क्या आजाएगा b हमारे पस आजाएगा b divided by 2a whole square ठीक है अब इसमें formula में डालते हैं तो formula आपके पस क्या होते है a plus b whole square is equal to a square a square आपके पस क्या है जी x square a square plus 2a a हमारे हमारे पस क्या है x है b हमारे पस क्या है b divided by 2a है ठीक है a to a b है और plus हमारे पस क्याएगा 20 आजाएगा b divided by 2a है ये 22 से cancel होगा है इसका मतलब है एए अपके बाद तो इसलिए हमने इसको किसका नाम दे दी है A प्रस B का whole square नाम दे दी अब इसमें हम लोग क्या करते हैं जी इसको simplify करते हैं इस equation को इसके लिए हम लोग बोलेते हैं H की equal H is equal to minus B divided by 2 A and K is equal to this ठीक है तो अब इसमें equation number 2 को नाम दे दिया so then equation number 1 become equation 1 क्या बन जाएगी A into x x plus B divided by 2 A की जगा हम डालेंगे minus H ठीक है यह बना then plus इसकी जगा हम डालेंगे क्या है तो अब अगर आप देखो तो यह हमनें के पास क्या बन जाएगा the graph of a function is parabolic parabolic form में होगा इसकी vertex आपके पास क्या होंगे H और K होंगे अब इसकी conditions हैं हमेरे पास कि पेरा बोला तपेरा बोला open upward open upward मतलब कि upward क्या होगा open open होगा जब if A is greater than 0 then downward जब वो downward होगा तो A is less than 0 the axis in the vertical line is x is equal to h जाएगा अब इस related हम question solve करते है इसकी condition है जैसे the graph of the quadratic function f of x is equal to this is called the parabola with which open upward if A is greater than 0 then if A is less than 0 the graph of a function is open downward upward condition में आपके पास ही बिला जाएगा and then downward condition second condition यह है कि the lowest and highest point is called the vertex of the parabola its formula is जिसके भी हमने fine root कि है vertex कि minus B divided by 2 A comma C minus B square divided by 2 B the vertical line passing through the vertex is called the axis of a parabola for axis we use is हम क्या use करेंगे x is equal to minus B divided by 2 A question no.3 है quadratic equation हमारे पास क्या है जी f of x is equal to x plus B x plus c ठीक है अब इस में जब हम वीलियो को compare करो तो अब अगर आप देखो तो यह से बने जाएगी 3 divided by 4 x के ठीक है plus अगर हम इसको करते हैं जी आजेगा plus यह जाजेगा 0 B और plus 0 C ठीक है जी 0 C आगया तो अब इसको quadratic equation के साथ compare करते हैं तो यह आपके पास A आगया 0 B आगया इस तरह से आपके पास C आगया ठीक है A की value 3 by 4 B 0 आगया और C भी आपके पास क्या आगया 0 आगया सबसे पहले हम लोग को बोलावे जी हम इसमें graph में find out करना है vertex तो vertex अभी हमने find out किया था formula vertex हमारे पास क्या है minus B divided by 2 A कामा C minus B square divided by 4 A इसमें हम value put करते हैं B हमारे पास 0 आगया यह भी हमारे पास 0 आगया इसमीं कि हमारे पास vertex से आजाएंगे 0 आजाएंगे next हमने क्या find out करने all intercept and intercept find out करने तो x intercept जब भी आपको पता है कि जब intercept find out करने x intercept find out करते हैं तो put x is y is equal to 0 in equation number 1 so put x y is equal to 0 in equation number 1 now we get 3 divided by 4 x square is equal to 0 so 4 divided हो जाएंगे 4 जाएंगे 4 जाएंगे 4 जाएंगे multiply हो जाएंगे 3 जाएंगे x square is equal to 0 तो means x is equal to 0 आगया जब इसे तरह से similarly y intercept so put x is equal to 0 so y in equation number 1 so y is equal to 3 divided by 4 0 square so y is equal to 0 तो हमने intercept to be find out करते हैं now next we find the a intercept defined होगे vertex we find होगे now the axis of the graph तो उसके लिए हम लोग एकस के लिए हम लोग नहीं अभी बड़ा था तो axis हमारे पास किया होंगे minus b divided by 2a to b हमारे पास किया है 0 2 divided by 3 a हमारे पास किया 3 by 4 it means 0 divided by any number which will give us 0 since अब आप गर आप देखो तो a की वेलियो आपके बास किया है 3 divided by 4 which is greater than 0 तो आपको पता है जैसे कि अग ग्रेटर दन 0 आजाए a की वेलियो तो graph क्या हो जाएगा open upward similarly same as question number 2 and remaining part is your homework 5 5 5